सभी देश वास्यों को आदर पूरवग नवश्खार कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए दुनिया को अब चार महने से जादा समय बीद गया है इस दौरां तमाम देशों के 42 लाग से जादा लोग कोरोना से संक्रमित हुए है पौने तीन लाग से जादा लोगों की दुखत मुरुत्य हुई है भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हूँ साथियों एक वाइरस ने एक वाइरस ने दुनिया को तहस नहस कर दिया है विश्व भर में करोडों जिन्दगीयों संकट का सामना कर रही है सारी दुनिया जिन्दगी बचाने में एक प्रकार चे जंग में जुटी है हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है निश्चित तौर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है ये क्राइसिस अभुद्पूर्वा है लेकिन ठकना हारना तूटना बिखरना मानव को मिल्जूर नहीं है सतर्क रहते हुए ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है आज जब दुनिया संकट में है तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा साथियों हम पिछली सताब्दी से ही लगातार सुनते आए है कि 21 सदी हिंदुस्तान की है हमें कोरोना से पहले की दुनिया को वैश्शिक व्यवस्थाओं को विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही है उसे भी हम दिरंतर देख रहे हैं जब हैं दोनों कालखंडों को भारत के नजरिय से देखते हैं तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो ये हमारा सपना ही नहीं ये हम सभी की जिम्मेदारी भी है लेकिन इसका मार्ग क्या हो विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है आत्म निर्भर भारत हमारे हां सास्त्रों में कहां गया है एश्व पन्था यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत साथियों एक राष्ट के रूप में आज हमें बहुत एहम मोड पर खड़े है इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई है एक संदेश लेकर आई है एक अवसर लेकर आई है मैं कुदाहरन के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूँ जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे हैं ये हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया आपदा को आउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकप के लिए उतनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है साथियों आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के मायने पुरी तरह बदल गए है ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है अर्थ केंदरित वैश्वी करण बनाम मानव केंदरित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है भारत की संस्कृति भारत के संस्कार उस आत्मंदिर्भरता की बात करते हैं जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुम कंप है विश्व एक परिवार भारत जब आत्मंदिर्भरता की बात करता है तो आत्मंदिर्भरता की वकालत नहीं करता है भारत की आत्मंदिर्भरता में संसार के सूख, सहयोग और शान्ति की चिंता होती है जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो जो पूरे विश्व को परिवार मांती हो जो अपनी आस्था में माता भुमी ही पुत्तो अहम पृत्विय इसकी सोच रखती हो जो पृत्विय को मा मांती हो वो संस्कृती वो भारत भुमी जब आत्म निर्भर बनती है तब उससे एक सुखी सम्रुद्ध विश्व की संभावना भी सूनिस्टित होती है भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है भारत के लक्षों का प्रभाव भारत के कारियों का प्रभाव विश्व कल्यान पर पड़ता ही है जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है टीबी हो, कूपोशन हो, पोलियो हो भारत के अभियानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है इंटरनेशनल सोलर अलाइंस ग्लोबल वर्मिंग के खिलाप भारत की दुनिया को सौगात है इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल मानोव जीदवगन को तनाव से मुक्ती दिलाने के लिए भारत का उफार है जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज भारत की दवाईया एक नई आशा लेकर पहुंचती है इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंसा होती है तो स्वाभाविक है हर भारतियक गर्व करता है दुनिया को विश्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है सवाल यह है कि आखिर कैसे इस सवाल का भी उत्तर है 130 करोर देश वाजियों का आत्मंदिर भर भारत का संकल्ब साथियों हमारा सदियों का गवरवपुन इतिहास रहा है भारत जब समृत्य था सोने की चिडिया कहा जाता था संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला वक्त बदल गया देश गुलामी की जंजीरों में जखड़ गया हम विकास के लिए तरस्ते रहे आज फिर भारत विकास की और सफलता पुर्वक कदम बढ़ा रहा है तब भी विश्व कल्यान की राह पर अटल है याद करिए इस सताबदी की शुरुवात के समय वाइटू के संकट आया था भारत के टेक्लालोजी एक्सपर्ट्स ने दुनिया को उस संकट से निकाला था आज हमारे पास साधन है हमारे पास सामर्थ है हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोडक्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाई चेन को और आधुनिक बनाएंगे ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियो मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दिन देखे हैं हर तरफ सिर्फ सिर्फ मलवा ही मलवा सब कुछ द्वस्त हो गया था ऐसा लगता था मनो कच्छ मौत की चादर ओटकर सोबया हो उस परिस्तिती में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच उठ खड़ा हुआ कच चल पड़ा कच बढ़ चला यही हम भारतियों की संकल परशक्ति है हम ठान लें तो कोई लक्ष अवसंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संकल परशक्ति ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भगवे इमारत पाँच पिलर्स पर खड़ी होगी पहला पिलर एकनोमी एक ऐसी एकनोमी जो incremental change नहीं बलकि quantum jump लाए दूसरा पिलर infrastructure एक ऐसा infrastructure जो आदूनिक भारत की पहचान बने तीसरा पिलर हमारी system एक ऐसा system जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकि 21 सदी के सपनों को साखार करने वाली technology driven व्यवस्ताओं पर आधारित हो चौधा पिलर demand हमारी अर्थे बवस्ता में demand और supply chain का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी ख्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुरत है देश में demand बढ़ाने के लिए demand को पूरा करने के लिए हमारी supply chain के हर stakeholder का ससक्र होना जरूरी है हमारी supply chain हमारी आपूर्ती की उस ववस्ता को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक package की गोश्णा कर रहा हूँ यह आर्थिक package आत्म निर्भर भारत भ्यान आत्म निर्भर भारत भ्यान की एहम कड़ी के तोर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्ब बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक package का एलान हो रहा है उससे जोड़ दें तो यह करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है यह package भारत की GDP का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरीए देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का एक package 2020 में देश की विकास यात्रा को 20 लाग्स 2020 में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस package में लेंड, लेबर, लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक package हमारे कुटिर उद्ध्योक गरह उद्ध्योक हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक हमारे MSME के लिए है जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्ब का मजबूत आधार है ये आर्थिक package देश के उस स्रमिक के लिए है देश के उस किसान के लिए है जो हर सिती हर मौसम में देश वाज़ियों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक package हमारे देश के मद्द्वर्क के लिए है जो इमानदारी से टेक्स देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक package भारत ये उद्द्योग जगत के लिए है जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे सुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्मंत्री जी द्वारा आपको आत्मा निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक package की विस्तार से जानकारी दी जाएगी साथियों आत्मा निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दब्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्धमन आधार मोबाइल जे ए एम जेम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दाइरे को व्यापक कर रहा है नई उंचाई देनी है ये रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकत हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में क्रिशी पर कम से कम असर हो ये रिफॉर्म्स रेशनल टैक्स सिस्टम सरर और स्पस्ट नियम कानू उत्तम इंफास्ट्रक्चर समर्त और सक्षम हुमन डिसोर्सिच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के दिर्माण के लिए होंगे ये रिफॉर्म्स बिजनेस को प्रोसाइद करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेकिन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे साथियों आत्म निर्भरता आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है आत्म निर्भरता ग्लोबल सप्लाई चेन में कडी स्पर्धा के लिए भी देश को तयार करती है और आज ये समय की मांग है कि भारत हर स्पर्धा में जीते ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए इसे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशन्सी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सूनिश्चित होगी साथियों ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है लेकिन इनी परिश्चितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष सक्ति उनकी संयम सक्ति का भी दर्शन किया है खास कर हमारे जो रेडी वाले भाई बहने हैं ठेला लगाने वाले हैं पट्री पर सामान बेचने वाले हैं जो हमारे स्रमिक साती हैं जो गरों में काम करने वाले भाई बहने हैं उन्होंने इस दोरान बहुत कस्ट जेले हैं तपच्या किया है ज्याक किया है ऐसा कौन होगा जिसने उनकी अनुपस्तिति को महसूस नहीं किया अब हमारा कर्टब यह है उन्हें ताकत पर बनाने का उनके आर्थिक हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का इसे ध्यान में रखते हुए गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मद्दूर हो, पशुपालख हो, हमारे मचवारे साती हो, संगटिक छेत्र से हो या संगटिक छेत्र से हर तपके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वपूर्ण फैसलों का एलान किया जाएगा साथियों, कोरोना संगट में हमें लोकल मैनुफैक्चरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाई चेन, इसका भी महत्वप बराबर समझा दिया है संगट के समय में लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है, हमें इस लोकल ने ही बचाया है लोकल सिर्फ जरूरत नहीं, बल्कि हम सब की जिम्मेदारी है समय ने हमें सिखाया है, कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं, वो भी कभी ऐसे ही बिल्कुल लोकल थे लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया, उनका प्रचार शुरू किया, उनकी ब्राणिंग की, उन पर गर्व किया तो वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए हैं, वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए हैं इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए वोकल बनना है लोकल के लिए वोकल बनना है न सिर्प लोकल प्रोडक्स खरिदने हैं बल्कि उनका घर्व से प्रचार भी करना है मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है आपके प्रयास होने तो हर बार आपके प्रती मेरी स्रद्धा को और भड़ाया है मैं गर्व के साथ एक बात महसूस करता हूँ याद करता हूँ जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आगरे किया था ये भी कहा था कि देश के हैंडलूम बरकर्स को सपोर्ट करें आप देखिए बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड्स तर पर पहुँच गई इतना ही नहीं उसे आपने बड़ा ब्रांड भी बना दिया बहुत छोटा सा प्रयास्ता लेकिन परणा मिला बहुत अच्छा परणा मिला साथियों सभी एक्सपर्स बताते हैं साइंटिस्ट बताते हैं कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा लेकिन साथ ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए हम मास्क पहनेंगे दोगजदूरी का पालन करेंगे लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे इसलिए लोगडाउन का चौथा चराण लोगडाउन फोर पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पर लोगडाउन फोर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको 18 मैई से पहले दी जाएगी मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं हम कोरोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे साथियों हमारे यहां कहा गया है सर्वम आत्म वशम शुखम अर्थात जो हमारे वश में हैं जो हमारे नियंत्रण में हैं वही सूख है आत्म निर्भरता हमें सूख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती है 21 वी सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा इस दाइत्व को 130 करोर देश्वास्यों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी आत्म निर्भर भारत का ये यूग हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा नूतन पर्व भी होगा अब एक नई प्राण शक्ति नई संकल्प सक्ति उसे लेकर के हमें आगे बढ़ना है जब आचार विचार कर्तब्य भाव से सराबोर हो कर्मडता की पराकाष्टा हो कौशल्य की पूजी हो तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोक सकता है हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे इस संकल्प के साथ इस विश्वास के साथ मैं आपको बहुत बहुत शुबकामनाई देता हूँ आप अपने स्वास्थ का अपने परिवार अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए बहुत बहुत धन्यवाद